दोस्तों गर आप भी यहाँ पर देश के सबसे बड़े government bank यानि कि state bank को फिंडिया से gold loan लेना चाहते हैं तो आज आपने बिल्कुल सही वीडियो पर किलिक किया है आज किस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर complete information देने वाला हूँ कि आप यहाँ पर SBA bank के अंदर gold loan किस तरह से ले सकते हैं और state bank को फिंडे के अंदर gold loan लेने के लिए आपके पास यहाँ पर क्या किया document होने चाहिए अपलाई करने का क्या process होता है यहाँ पर आपको कितने interest bank को देना होता है एंड ये gold loan आपको कितने time के लिए मिल जाता है एंड यहाँ पर आपको कितनी processing fees देनी होती है सारी जानकारी आज की इस एक वीडियो में आपको मिलने वाली है यानि कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको यहाँ पर कोई अधर वीडियो देखने की जरुवत नहीं पड़ेगी आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप यहाँ पर State Bank of India से gold loan के लिए कैसे apply कर सकते हैं और आप हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि मैं यहाँ पर आपके लिए banking and finance को बहुत ही जादा आसान बनाता है दोस्तो अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि State Bank of India के अंदर आप यहाँ पर gold loan किस तरह से ले सकते हैं तो आज की जबरदस वीडियो को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं तो अब मैं यहाँ पर आपसे बात कर लेता हूँ कि SBI में gold loan लेने के लिए आपके पास यहाँ पर क्या के document होने चाहिए यहाँ पर जो ज़रूरी document है वो है आपका अधार card, pen card, SBI में एक आपका saving account होना चाहिए और passport size photograph और आप यहाँ पर जिस gold loan लेना चाहते हैं वो gold आपके पास मुझूद होना चाहिए अगर आपके पास यहाँ पर gold मुझूद है तो आप यहाँ पर state bank of India से gold loan ले सकते हैं दोस्तों अब मैं यहाँ पर आपसे बात कर लेता हूँ कि gold loan लेने के लिए हमें यहाँ पर किस process को follow करना होता है दोस्तों मैंने जो आपको यहाँ पर document बताए हैं आपको सिम्पली वो सारे document लेकर अपनी nearby link branch में विजिट करना है link branch हम यहाँ पर उस branch को बोलते हैं जिस branch में हमारा account open होता है तो आपको सिम्पली अपनी link branch में विजिट करना है वहाँ पर आपको directly manager sir के पास जाना है और वहाँ पर आपको बोलना है कि sir हमें यहाँ पर gold loan की जरुवत है अब हमारा gold loan अप्रूव करा दीजिए तो वहाँ पर वो सबसे पहले आपके document चेक करेंगे अगर आपके पास सारे document है और मान लीजिए आपका account SBI के अंदर नहीं है तो सबसे पहले आपका account open किया जाता है अगर आपका account यहाँ पर है तो आप यहाँ पर gold loan के लिए eligible है और आपको यहाँ पर gold loan बिना किसे टैंसर के मिल जाएगा अगर आपका account नहीं है सबसे पहले आपका bank की तरफ से account open किया जाएगा and next दिन आपका gold loan के लिए apply किया जाएगा इस तरह से आपके लिए यहाँ पर gold loan के सारा process हो जाता है और उसके बाद यहाँ पर जो manager sir होते हैं वो आपको यहाँ पर एक gold loan apply करने के लिए एक form provide कराते हैं आपको simply उस form को fill कर लेना है form को fill करने में bank के employee आपकी help अरते हैं जब आप उस form को fill कर लेते हैं वहाँ पर उस form के साथ आपको अपने अधार card की फोटोगोपी, pen card की फोटोगोपी आपको लगानी होती है और आपको अपने passport size photograph उस form पे attach करने होते हैं जब आप उस form को अपनी branch में submit कर देते हैं अब यहाँ पर बारी आती है आपके gold पर loan की valuation निकलने की यानि कि आपके पास जो gold मुझूद है उस gold पर आपको bank कितना loan देगा तो दोस्तों gold के बारे में bank को तो कोई पता नहीं होता है लेकिन gold के बारे में जो यहाँ पर जानकारी होती है वो होती है एक सुनार को एक सुनार ही यहाँ पर असल माईने में बता सकता है कि उस gold में कितना gold यहाँ पर असली है और कितना gold यहाँ पर नकली है तो bank एक सुनार को यहाँ पर hire किया हुआ होता है कि उस gold में यहाँ पर कितना सोना यहाँ पर असली है और कितना यहाँ पर नकली है यानि कि आपके पास जो gold है उसकी valuation एक सुनार ही निकालता है तो bank ने एक सुनार को hire किया हुआ होता है आपको simply एक branch का यहाँ पर यानि कि आप जिस bank से loan लेना चाहते हैं उसके एक employee आपके साथ उस सुनार के पास जाता है यानि कि जिस सुनार को bank ने hire गया होता है और वहाँ पर आपके gold की valuation निकलती है कि आपके gold पर आपको कितना loan मिल जाएगा और उसमें यहाँ पर कितना सुना pure है और कितना यहाँ पर उसमें other mental है वो सारा एक valuation phone पे यहाँ पर निकल गयाता है उस valuation phone में आपको पता चल जाता है कि bank आपको कितना loan आज के date में offer कर रहा है कि current scenario के हिसाब से आपको यहाँ पर gold loan कितना मिल जाता है तो उस्तों मान लीजिए अगर आपके पास एक तोला यानि कि 10 gram gold है और आप उस पे loan लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर लगभग gold की value का 60-70% loan bank offer करता है यानि कि 25 से 30,000 रुपए एक तोला सोना पे 50,000 रुपए के rate में आपको मिल जाते हैं यानि कि अगर सोने का rate लगभग 50,000 रुपए है तो आपको यहाँ पर 25,000 से 30,000 रुपए के लगभग उस gold loan की रूप में मिल जाएंगे यानि कि current rate में आपको 60-70% gold loan bank offer करता है जो बहुत बड़ी बात यहाँ पर मानी जाती है आप यहाँ पर कम से कम तो 20,000 रुपए का gold loan और जादा से जादा आप यहाँ पर 20,000 रुपए का gold loan बैंक से यहाँ पर ले सकते हैं आपके नाम पर यहाँ पर खेती की जमीन है और आप यहाँ पर अगर अपनी खेती की जमीन की फरद gold loan अपलाई करते हैं वहाँ पर लगा देते हैं तो आपको यहाँ पर 1% का interest में छूट मिल जाती है इस base पर आपको State Bank of India interest आपसे चार्ज करता है अब मैं यहाँ पर आपसे बात कर लेता हूँ कि क्या gold loan लेते टाइम हम से SBI Bank को यहाँ पर processing fees भी लेता है या फिर नहीं तो यहाँ पर दोस्तों किसी परकार की कोई processing fees आपसे नहीं ली जाती है लेकिन यहाँ पर आपसे जो gold की यहाँ पर value शुनार निकालता है उसका एक यहाँ पर basic सा चार्ज होता है वो होते हैं यहाँ पर 400-500 रुपए जब आपका gold loan अप्रूव हो जाता है तो आपके account से ल पर सुनार की valuation निकालने के दोस्तों अब मैं यहाँ पर आपसे बात कर लेता हूं कि अगर आप भी यहाँ पर state bank को फिंडिया से gold loan लेते हैं तो आपको वो gold loan कितने time के लिए यहाँ पर मिल जाता है दोस्तों basically यहाँ पर जब भी आप कोई loan लेते हैं तो आपको simply उस loan को ज अबनी bank में जमा कर देनी है और जो उस पर interest लग रहा है वो आपको जमा कर देने है उसके बाद आपका वो gold loan दुबारे से renewal हो जाएगा और दुबारा आपको पैसे मिल जाएंगे यानि कि साल में एक बार आपको gold loan को renewal करना होता है उसके बाद आपका gold loan अगर सही से चलता रहता है तो bank आपको तरह तरह के और loan भी offer करने लगता है जब भी आपको इस बैंक से loan ले तो आप उस loan को एक साल के बाद दुबारा यहाँ पर renewal जरूर करा ले तब यह आपको bank की तरफ से काफि सारे loan के offer मिलने start हो जाएंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको सार saving account में transfer कर दी जाती है फिर आप अपने saving account से checkbook के दुवारा या फिर form को fill करके पैसे निकाल सकते हैं जो भी आपकी gold loan की amount बनती है simply आपकी उसकी एक अलग से passbook बन जाती है उस passbook में आपका सारा हिसाब होता है आपके gold loan का तो इस तरह से आप state bank of India के अंदर gold loan यहाँ पर ल आया है अगर आपको यह वीडियो फसन आती है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए और इस वीडियो को सभी अपने भाईयों के साथ जरूर से एर कर दीजिए ताकि जो भाई भी state bank of India से gold loan लेना चाहता है वो इस वीडियो को देखकर gold loan लेने का complete process यहाँ पर समझ सके नेक्स वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगी तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम